हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। आज हम लेके आए हैं CTET से रिलेटेड EVS के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, क्योंकि गाइस अब CTET के एग्ज़ाम्स को ज़्यादा टाइम नहीं रह गया है। 21 जनवरी को CTET 2024 का एग्ज़ाम है, तो उसी से रिलेटेड हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की हम बात करेंगे। जो लास्ट टाइम का पेपर है ये CTET 1 जनवरी 2022 का पेपर है, तो इसी के हम EVS के क्वेश्चन बात करेंगे। जो 30 क्वेश्चन हमारे आए हुए हैं तो उन्हीं की हम बात करते हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं हमारे क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन है, त्रिवेंद्रम और गांधीधाम के बीच की दूरी बाईस सौ अड़सठ किलोमीटर है। यदि कोई रेलगाड़ी इस दूरी को 42 घंटे में तय कर लेती है तो इन दोनों शहरों के रेलवे स्टेशनों के बीच रेलगाड़ी की औसत चाल मीटर प्रति सेकंड में थी। तो गाइज़ ये हर बार, वैसे तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है या आप मैथ का कह सकते हैं, लेकिन ये पर्यावरण में बार बार ये क्वेश्चन देखा गया है और आपको हर बारी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो गाइस ये क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। इसमें एक सिंपल सा फॉर्मूला आपका काम करता है, चाल बराबर दूरी बटे समय। अब यहाँ पर अगर देखा जाए दूरी की बात आती है तो बाईस सौ अड़सठ और अगर बात आती है समय, तो समय अगर देखा जाए तो बयालीस घंटे। अब अगर हम इसे मल्टीप्लाई करें तो यहाँ पे हमारा अगर देखा जाए तो चौवन अगर देखा जाए 54 किलोमीटर आता है। पर यहाँ 50 किलोमीटर अगर देखा जाए तो ये 50 किलोमीटर प्रति घंटे की बात चल रही है और इन्होंने बात करी है औसत चाल मीटर प्रति सेकंड। तो चौवन को अगर देखा जाए मीटर प्रति सेकंड में करने के लिए हम इसमें चौवन की जो मल्टीप्लाई करेंगे तो चौवन की मल्टीप्लाई पाँच बटे अट्ठारह से करेंगे। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमारा अगर बात आती है तो इसको हमारा काटने के बाद यहाँ पर आएगा पंद्रह मीटर पर सेकंड। तो इसमें राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन डी, तो पंद्रह मीटर प्रति सेकंड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, कोई छात्र ए पर है और बी पर पहुंचना चाहता है, इसके लिए पहले वह ओ पर जाता है जो ए के ठीक उत्तर में 120 मीटर दूरी पर है, और फिर वह ओ से बी ठीक पश्चिम दिशा में 50 मीटर दूरी तय करके पहुंचता है। ए की बी से दूरी तथा बी के सापेक्ष ए की दिशा क्रमशः क्या है? तो ये क्वेश्चन अगर देखा जाए तो ये भी आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है और ये भी आपका अगर देखें तो ये भी हमारा पर्यावरण में ही पूछा गया है। तो ये भी हर बार का ही क्वेश्चन है, आपको मोस्टली अगर देखा जाए प्रैक्टिस सेट में ये क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। तो चलिए गाइस इसे भी देखते हैं। तो यहाँ पर बात कर रहा है कि कोई छात्र ए पे है तो यहाँ अगर बात आती है, अगर देखा जाए तो डायरेक्शन रीजनिंग में हमेशा अगर देखा जाए हम नॉर्थ को ऊपर की ओर लेते हैं और नीचे अगर देखा जाए हमारा साउथ, इधर हो जाएगा ईस्ट और इधर हो जाएगा वेस्ट। तो नॉर्मली डायरेक्शन का क्वेश्चन इसी प्रकार से करते हैं। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर बात आती है कोई छात्र ए पर है और वह बी पर पहुँचना चाहता है। इसके लिए वह ओ पर जाता है जो ए के ठीक उत्तर में 120 मीटर की दूरी पर है। तो ए की हम बात करते हैं और उत्तर में यानी 120 मीटर की दूरी की बात करते हैं और ये पॉइंट आ गया हमारा ओ पर जाता है जो ए के ठीक उत्तर में 120 मीटर की दूरी पर है और फिर वह ओ से बी ठीक पश्चिम दिशा में 50 मीटर की दूरी तय करके पहुंचता है। तो पश्चिम अगर देखा वेस्ट यानी इधर है और ये हमारा कितना है 50 मीटर, तो यहाँ बी तक पहुंच गया। अब यहीं पर बात आती है, ये कह रहा है तय करके पहुंचता है ए की बी से दूरी। अब ए की बी से दूरी, अब ये पाइथागोरस प्रमेय से हमारा निकलता है, जो अगर देखा जाए कला से हम याद कर सकते हैं के स्क्वायर बराबर L square plus A square. तो कला से आप याद कर लेना कर्ण, लंब और आधार। तो कर्ण हमें इसमें निकालना है, तो यहाँ पर लंब हमारा अगर देखा जाए तो लंब की बात आती है, अगर देखा जाए तो 120 हो गया, 120 का स्क्वायर और 5 का अगर देखा जाए 50 का स्क्वायर, तो ये लगभग अगर देखा जाए तो 12 का होता है 144 और डबल ज़ीरो हो गए हमारे, और प्लस यहाँ पर हो गया 2500, और इसका हमने यहाँ पर वर्गमूल निकाल लिया क्योंकि के का स्क्वायर है, और ये हमारा लगभग आ जाएगा one sixty nine double zero और ये हमारा बैठेगा लगभग 130। तो दूरी आपकी निकल के आई 130। अब गाइस दो ऑप्शन आपके 130 वाले हैं, लेकिन अब हम बात करेंगे डायरेक्शन की। तो डायरेक्शन ये पूछ रहा है बी के सापेक्ष ए की दिशा बतानी है। तो बी के सापेक्ष ए की दिशा बतानी है, तो यहाँ अगर बात आती है बी के सापेक्ष पूछ रहा है यानी बी, इसको हम सेंटर पॉइंट मान लेंगे और इसके सापेक्ष हम देखेंगे, यानी इधर है नॉर्थ, इधर है साउथ, इधर है वेस्ट और इधर है ईस्ट। तो बी के सापेक्ष ये है साउथ ईस्ट में, तो साउथ ईस्ट अगर देखा जाए दक्षिण पूर्व, यानी आपका आंसर हो गया ऑप्शन बी 130 और दक्षिण पूर्व। तो यहाँ पर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है गाइस अगला क्वेश्चन हमारा, स्लॉथ के विषय में निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। तो स्लॉथ, ये जो क्वेश्चन है इसमें कि ये आपकी एक थीम है जानवर, तो जानवर वाला जो थीम है आपकी सब थीम है, उससे ये क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जानवरों के कई क्वेश्चन आते हैं, तो ये स्लॉथ वाला क्वेश्चन भी आपको कई प्रैक्टिस सेट में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर पूछा है स्लॉथ के विषय में निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। तो सही कथन, स्लॉथ भालू जैसे देखते हैं और दिन में लगभग 22 घंटे वृक्ष की शाखा से उल्टे सिर लटक कर सोते हैं। तो ये लगभग 22 नहीं, यहाँ पर अगर देखा जाए 17 घंटे आसपास सोते हैं। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। नेक्स्ट, स्लॉथ चिंपैंजी बनमानुष जैसे दिखते हैं और लगभग सत्रह घंटे, तो चिंपैंजी जैसे नहीं, ये अगर देखा भालू जैसे दिखाई देते हैं, तो यहाँ पे ये चीज़ हमारी गलत हो गई। स्लॉथ चिंपैंजी यानी वनमानुष जैसे दिखते हैं, तो ये भी गलत हो गया। नेक्स्ट, स्लॉथ भालू जैसे दिखते हैं और दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्ष की शाखा पर उल्टे सिर लटकाकर सोते हैं, तो ऑप्शन डी हमारा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, जब किसी एक कपड़े पर दूध को उड़ेलते हैं मलाई उस पर ही रह जाती है, पृथक्करण की यह प्रक्रिया है। तो पृथक्करण की ये प्रक्रिया अगर देखा जाए तो निस्यंदन यानी फिल्ट्रेशन कहलाती है। जो हम फिल्टर करते हैं चीज़ों को, तो दूध में यानी छलनी से छानना उसे फिल्टर करना। तो फिल्ट्रेशन अगर देखा जाए इसको हिंदी में बोला जाता है निस्यंदन, तो निस्यंदन अगर देखा है फिल्ट्रेशन। नेक्स्ट, कक्षा पाँच की पाठ्य पुस्तक में दिए गए गोलकुंडा किले के मानचित्र में एक सेंटीमीटर ज़मीन पर 110 मीटर की दूरी को दर्शाता है। इस मानचित्र में फतेह दरवाजे से जमाली दरवाजे की दूरी 10.7 सेंटीमीटर है। ज़मीन पर इन दोनों दरवाज़ों के बीच की कम से कम दूरी होगी। तो अगर यहाँ पर बात आती है एक सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर बराबर 110 मीटर, तो यहाँ पर बात कर रहे हैं हमारा कितना, लगभग 10.7 सेंटीमीटर। तो एक सेंटीमीटर में 110 मीटर है, तो अगर देखा जाए वन टेन पॉइंट सेवन में हमारे अगर देखा जाए लगभग 110 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हमारे अगर देखा जाए 1177 मीटर देखने को मिलेगा। और 1177 मीटर को अगर हम किलोमीटर में कन्वर्ट करें तो लगभग अगर देखा जाए तो एक किलोमीटर और 177 किलोमीटर होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, तीन राज्यों का समूह जिसके किनारे पर बंगाल की खाड़ी स्थित है। तो गाइस बंगाल की खाड़ी अगर हम देखें तो बंगाल की खाड़ी पड़ती है इस साइड, और इस साइड हमारा पड़ता है सबसे पहले पश्चिम बंगाल, फिर आता है उड़ीसा, उसके बाद आंध्र प्रदेश और अगर देखा जाए तमिलनाडु। तो यहाँ पर हमारे चार राज्य पड़ते हैं बंगाल की खाड़ी से। तो आंध्र प्रदेश सही है, लेकिन महाराष्ट्र गलत है, तमिलनाडु ये भी सही है, उड़ीसा यहाँ पर केरल गलत है। नेक्स्ट देखते हैं उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। तो उड़ीसा भी है, आंध्र प्रदेश भी और तमिलनाडु भी है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, क्योंकि ऑप्शन डी में फिर से एक बार आपका केरल दे रखा है और कर्नाटक दे रखा है, तो इसका सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, मान लीजिए आप मध्य प्रदेश में हैं, इस राज्य के सापेक्ष किस दिशा में हमारे देश के सर्वाधिक घने जंगल हैं? तो गाइज ये क्वेश्चन आपका वन रिपोर्ट से रिलेटेड है। तो ये बात जो कर रहा है, बात कर रहा है कि आप अगर देखा जाए तो कहाँ पर स्थित है, मध्य प्रदेश यानी एमपी इस जगह पर।
और यहाँ अगर हमारी जो वन रिपोर्ट है तो 2021 की वन रिपोर्ट जो हमारी चल रही है इस समय, तो 2021 की वन रिपोर्ट के अनुसार सबसे अधिक वन हमारे मध्य प्रदेश में है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि सर्वाधिक अगर हमारी बात आती है सर्वाधिक वन, सर्वाधिक वन हमारे मध्य प्रदेश में है। लेकिन सर्वाधिक घने वन, घने वन अगर देखा जाए अरुणाचल में है। और सर्वाधिक वन वृद्धि अगर कहीं पर हुई है तो सर्वाधिक वन वृद्धि अगर देखा जाए तो आंध्र प्रदेश में हुई है। ये तीन बातें आपको याद रखनी है, सर्वाधिक वन मध्य प्रदेश, सर्वाधिक घने वन अरुणाचल प्रदेश और सर्वाधिक वन वृद्धि आंध्र प्रदेश में हमें देखने को मिलती है। अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि किस दिशा में हमारे देश के सर्वाधिक घने, तो घने हमारे कहाँ पर है? अरुणाचल, यानी इस तरफ हमें देखने को मिलेंगे। अब अगर हम देखें यहाँ पे डायरेक्शन फिर से, इधर ईस्ट, इधर वेस्ट और इधर नॉर्थ और इधर साउथ। तो यहाँ अगर हम डायरेक्शन निकालेंगे तो इधर हमारा अगर देखा जाए तो डायरेक्शन निकल के आएगी नॉर्थ ईस्ट, ये आपको दिखाई देगा इधर नॉर्थ ईस्ट, यानी अगर देखा जाए तो उत्तर पूर्व, तो बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट की चोटी की ऊंचाई है, तो माउंट एवरेस्ट की चोटी की ऊंचाई ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है 8850 मीटर। गाइस इसमें कहीं कहीं 8848 भी दे रखा है, ये भी आपका सही आंसर है मीटर में। कहीं कहीं 8850 दे रखा है, ये भी आपका सही आंसर है। और इस समय अगर देखा जाए कहीं कहीं अगर देखा जाए 8900 भी आंसर देखने को मिला है। तो आपके अगर तीनों वैल्यू अगर हैं तो आप रिसेंटली करेक्ट में नवासी सौ वाली भी लगा सकते हैं, और वैसे अगर देखा जाए तो 48 या 50 में से जो भी आपका इन तीनों में से आंसर होगा वही आपका आंसर होगा। नेक्स्ट है हमारा टूटता तारा होता है, तो टूटता तारा अगर देखा जाए एक मेटेओर होता है, यानी जिसे हम उल्का भी बोलते हैं हिंदी में, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है खेजड़ी के वृक्ष में के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो इसके अलग अलग हमारे स्टेटमेंट्स वाइज क्वेश्चन आए हैं, तो स्टेटमेंट में हम देखते हैं यह मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है, सही बात है बिल्कुल। आगे नेक्स्ट, उगने के लिए अधिक जल की आवश्यकता नहीं होती, ये भी ठीक है क्योंकि रेगिस्तान में पानी की कमी होती है। अपने तने में जल को संचित करता है जिसका उपयोग आवश्यकता पड़ने पर किया जाता है, तो ये गलत है, तो सी अगर देखा जाए इसमें नहीं होगा। इस वृक्ष की छाल का उपयोग दवाइयों के बनाने में होता है तथा इसकी लकड़ी पर कीटों का प्रभाव नहीं पड़ता, ये भी सही है। इस वृक्ष में बहुत कम पत्तियां होती हैं, ये गलत है। तो यानी अगर देखा जाए इसमें आंसर हो गया ए, बी और डी, और ए, बी और डी अगर देखा है ऑप्शन ए में है तो आपका ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, किसी छात्र द्वारा नीचे दिए गए कथन पर विचार कीजिए। मैं जिस क्षेत्र से आया हूँ वहाँ बारिश बहुत कम होती है, गर्मी बहुत पड़ती है। हमारे घर मिट्टी के बने होते हैं, घरों की दीवारें बहुत मोटी होती हैं और इन्हें मिट्टी से ही पोतकर सुंदर किया जाता है। घरों की छतें कटीली झाड़ियों से बनाई जाती हैं। यह छात्र निम्नलिखित में से किस राज्य से आया होगा? तो जिस क्षेत्र में आए बारिश बहुत कम होती है, तो भारत में राजस्थान में अगर देखा जाए सबसे कम बारिश होती है और यहाँ गर्मी भी बहुत पड़ती है क्योंकि बारिश लद्दाख में भी कम होती है लेकिन वहाँ पर ठंड बहुत होती है। तो इसमें ऑप्शन हो गया आपका सी, सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारा अगला, किसी सभा में अपना परिचय देते समय किसी छात्र के कथन पर विचार कीजिए। मैं जिस जगह से आया हूँ वहाँ के लोग अधिकतर वहाँ के अधिकतर लोग सरसों के तेल में बनी पकी मछली खाना पसंद करते हैं। यह छात्र किस जगह से आया होगा? तो अगर सरसों के तेल की बात आती है तो गोवा में नारियल का, केरल में भी नारियल का और मिजोरम में भी नारियल का तेल का प्रयोग किया जाता है। उसमें एक ही ऑप्शन बचता है हमारा कश्मीर, यानी ऑप्शन सी, सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। तो यहाँ पर इसमें अलग अलग स्टेटमेंट से हमारी स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है। तो यहाँ पर ये हाथी से रिलेटेड है, तो थर्टीन ये भी जानवरों वाली थीम से ही क्वेश्चन आया हमारा। कोई वयस्क हाथी एक दिन में दो क्विंटल से भी अधिक 220 किलोग्राम हरे पत्ते और झाड़ियाँ खा सकता है। तो ये बात बिल्कुल सही है, आ, गलत है। लगभग दो क्विंटल नहीं, यहाँ पे अगर देखा जाए 200 किलोग्राम तक होता तो हमारा आंसर सही होता। तो लगभग 200 किलोग्राम की बात आती है। नेक्स्ट, अत्यधिक बारी होने के कारण अधिकांश हाथी बहुत ज़्यादा आराम पसंद करते हैं। तो ऐसा नहीं है क्योंकि हाथी अगर देखा जाए तो बहुत ही कम आराम करते हैं और एक दिन में लगभग अगर देखा जाए ये दो से चार घंटे ही सोते हैं। तो यहाँ अगर देखा जाए तो ये भी स्टेटमेंट ये गलत हो गया। नेक्स्ट, महीने यहाँ तक कि तीन महीने की आयु के हाथी के बच्चे का भार सामान्यतः 200 किलोग्राम का होता है। तो अगर तीन महीने का हाथी का बच्चा होता है तो उसका लगभग अगर देखा जाए तो 200 किलोग्राम का वज़न होता है। तो ये वाली बात बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। और अगला, नौ अधिकांश हाथी औसतन एक दिन में नौ दस घंटे सोते हैं। तो ये गलत है क्योंकि अभी हमने बात करी लगभग तीन या चार घंटे ही वो सोते हैं। नेक्स्ट, एक समूह को चुनिए जिसका प्रयोग पुनः चक्रण के पश्चात किया जा सकता है। तो पुनः चक्रण मतलब रिसाइकिल, तो रिसाइकिल हम किस किस को अगर देखा जाए कर सकते हैं, तो लोहे के कीले अगर देखा जाए, पॉलीथीन बैग, पॉलीथीन बैग को रिसाइकिल अगर देखा जाए किया जा सकता है, कागज़ को भी किया जा सकता है, बैटरी को भी किया जा सकता है, लेकिन मोबाइल फ़ोन को रिसाइकिल नहीं किया जा सकता।
चादरें, समाचार पत्र, प्लास्टिक की बोतल, बैटरी, इसमें भी ऑप्शन गलत होंगे। नेक्स्ट, लोहे की कीलें, कांच की बोतलें, स्टील मग और गत्ते का डब्बा। नेक्स्ट में चमड़े का बैग, लकड़ी का मेज, प्लास्टिक फूलदान, चादरें। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा इसमें सी। तो लोहे की कीलें, कांच की बोतलें, स्टील का मग और गत्ते का डब्बा, इन सबको हम आसानी के साथ रिसाइकिल कर सकते हैं। लेकिन अगर बात आती है बैटरी और मोबाइल फ़ोन भी अगर देखा जाए, इसमें थोड़ी सी डिफ़िकल्टी होती है। इसके अलावा बैटरी यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा, इसमें हमारा चमड़े का बैग यहाँ देखने को मिलेगा। तो बाकी सभी में आपके अलग अलग ऑप्शंस गलत हैं। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, ये भोजन वाला क्वेश्चन है और इसमें का क्वेश्चन कई बार आपको देखने को मिलता है। तो छोले भटूरे अगर देखा जाए कहाँ के फेमस, तो ये आपके पंजाब के। तो फर्स्ट का ई ऑप्शन आप देख सकते हैं, फर्स्ट का ई अब तीन जगह है। अब आप सेकंड ऑप्शन देखेंगे तो नारियल डली करी के साथ उबला टैपिकोआ, तो इसका प्रयोग सेकंड यही होता है आपका केरल में। तो सेकंड का है बी। तो सेकंड का बी अगर देखा जाए तो ये आपको देखने को मिलेगा बी वाले ऑप्शन में और डी वाले ऑप्शन में। तो यहाँ से आप आइडिया लगा सकते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। बाकी अगर हम और मिलाएं, सरसों के तेल में पकी मछली, अभी एक क्वेश्चन आया था हमारा कश्मीर वाला, तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड का डी, ये भी ठीक है। और नारियल के तेल में बनी मछली का अगर हम देखेंगे तो गोवा, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है अगला, अपनी कक्षा चार के पर्यावरण अध्ययन के विद्यार्थियों के रचनात्मक आकलन के लिए उपयुक्त कार्य का चुनाव कीजिए। तो क्रिएटिविटी अगर देखा जाए, देखनी हो तो कक्षा चार के अंदर, तो उसके लिए अगर बात आती है तो किसका प्रयोग करा जाएगा, तो यहाँ पर तैरने और डूबने के पाठ पर प्रश्न उत्तर लिखना, तो ये भी अगर देखा जाए गलत होगा। डूबने और तैरने की प्रक्रिया का अवलोकन करने के लिए क्रियाकलाप करना, तो ये हमारा कुछ सही है। तैरने और डूबने की परिभाषा की व्याख्या करना, जो वस्तुएं डूबती और तैरती हैं उनकी सूची याद करना, तो याद करना एक नेगेटिव फैक्टर में आ जाता है। और यहाँ पर बात कर रहा है रचनात्मक, मतलब उनकी क्रिएटिविटी, तो क्रिएटिविटी अगर देखा जाए क्रियाकलाप केवल एक ही ऑप्शन में आता है आपका, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण में कला एवं कौशल का समावेश करना चाहिए क्योंकि वह प्रोत्साहित करता है। तो किसको प्रोत्साहित करता है ये हमारा अगर देखा जाए तो इसमें हमारी बात आती है सृजनात्मकता, क्रिएटिविटी की, सहपाठी के साथ साथ सीखने को, कक्षा में अनुशासन को, समावेशन, इंक्लूजन को। तो इसमें अगर देखा जाए तो हमारा सृजनात्मकता यानी क्रिएटिविटी भी आती है। दूसरा अगर देखा जाए दोस्तों के साथ सीखने के यानी सहपाठियों के साथ सीखने की। अनुशासन अगर देखा जाए तो इसकी बात हम नहीं करते। समावेशन अगर देखा जाए समावेशी विकास की बात करते हैं तो यानी ऑप्शन डी। तो इसमें ए, बी और डी आंसर हो गया, तो ये है आपका ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है अगला हमारा क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, कक्षा चार के विद्यार्थियों की थीम आश्रय के लिए कौन सी युक्ति पूछताछ को प्रोत्साहित करती है? तो आश्रम आ, सॉरी आश्रय के लिए, आश्रय की बात आती है तो आश्रय के लिए कौन सी युक्ति पूछताछ को प्रोत्साहित करती है? तो विद्यार्थियों को विभिन्न प्रकार के घरों के चित्र एकत्र करने के लिए कहना, तो ऐसा आ, इस प्रकार की कोई भी एक्टिविटी नहीं होगी। दूसरा, विभिन्न प्रकार के आश्रयों के चित्र साझा करना, तो यहाँ पर भी अगर बात आती है इसके लिए भी नहीं होगा। विभिन्न मकान निर्माण स्थलों पर जाने के उपरांत विद्यार्थियों को अपने अनुभव को सुनाने के लिए कहना, तो यहाँ अगर बात आती है ये ऑप्शन हमारा क्या होगा, ये अगर देखा जाए तो सही होगा, तो यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा कि अलग अलग स्थानों पर जाएंगे और उसके बाद विद्यार्थियों से उनके अनुभव सुनने को कहेंगे, और ये हमारा पूछताछ के लिए अगर देखा जाए तो क्या होगा, प्रोत्साहित करेगी, ताकि बच्चे जाएं और वहाँ देखकर सीखें और उसके हिसाब से ही क्वेश्चन पूछें। नेक्स्ट है, प्राथमिक कक्षाओं का पर्यावरण अध्ययन वह विषय क्षेत्र है जिसमें एकीकरण है। अब पर्यावरण में किस किस का एकीकरण है? तो विज्ञान एवं पर्यावरण शिक्षा के संपत्तियों संप्रत्यों एवं मुद्दों का, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। सामाजिक विज्ञान के संप्रत्यों का एवं मुद्दों का, तो सोशल साइंस की कोई बात नहीं आती है। विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के संप्रत्यों एवं मुद्दों का, तो इसका भी नहीं होगा। नेक्स्ट आएगा विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरणीय शिक्षा के संप्रत्यों एवं मुद्दों का, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। तो ये विज्ञान साइंस की भी बात करता है, सामाजिक विज्ञान की बात करता है और पर्यावरण शिक्षा की भी, क्योंकि पर्यावरण अपने आप में अगर देखा जाए कोई खुद का सब्जेक्ट नहीं है। इसमें आपका हमारा ज्योग्राफी, ज्योग्राफी यानी सोशल स्टडी में हम देखते हैं जैसे एग्जाम्पल के लिए मृदा। अब मृदा में कोई भी तत्व बढ़े या घटे तो वो हम देखते हैं साइंस का। या प्रदूषण का अगर हम टॉपिक लें, प्रदूषण में जैसे एक सी ओ टू गैस है, तो सी ओ टू पर्यावरण या वायुमंडल, वायुमंडल हम पढ़ते हैं ज्योग्राफी में, लेकिन वायुमंडल में जो गैसेज हैं सी ओ टू उसे हम पढ़ते हैं केमिस्ट्री में यानी साइंस में। तो वायुमंडल यानी हमारा सामाजिक विज्ञान है, और विज्ञान में अगर देखा जाए उसके हम देखते हैं गैसेस के बारे में। तो इसी कारण यहाँ पर इन तीनों का जो समूह कहलाता है विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, वही हमारा पर्यावरणीय शिक्षा के संप्रत्य कहलाते हैं। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन, निम्न में से प्राथमिक स्तर के पर्यावरण का अध्ययन का क्या उद्देश्य है? तो पर्यावरण को पढ़ाने का मेन अगर रीज़न है, प्राथमिक मतलब अगर देखा जाए ये कक्षा पाँच तक की बात करते हैं, तो कक्षा पाँच तक का जो मुख्य उद्देश्य अगर देखा जाए तो लैंगिक भेदभाव से संबंधित मुद्दों पर सीखने वाले को संवेदनशील बनाना। तो यहाँ पर अगर बात आती है लैंगिक मतलब अगर देखा जाए जो समाज में लैंगिक भेदभाव है, यानी अगर देखा जाए जो मेल और फीमेल को लेकर जितनी भी बातें होती हैं उन सभी को दूर करने के लिए, तो वो लैंगिक भेदभाव हो भेदभाव की बात। दूसरा है स्थानीय उपलब्ध सामग्रियों से सरल प्रारूप का विकास करना, तो ऐसा कुछ नहीं होगा क्योंकि फिफ्थ क्लास तक के बच्चे से अगर देखा इतना ज़्यादा कोई भी सामग्रियों को एकत्रित नहीं करवाया जाता। सी में विद्यार्थियों को उच्च प्राथमिक विज्ञान संपत्तियों के लिए क्रमिक रूप से तैयार करना, तो ये अगर देखा जाए एक जैसे नॉर्मली अगर प्रैक्टिकल करवाए जाते हैं तो क्लास सिक्स के बाद प्रैक्टिकल शुरू करवाए जाते हैं, तो फिफ्थ क्लास तक यहाँ पर किसी प्रकार की कोई बात नहीं की जाएगी। विद्यार्थियों को उनके आस पड़ोस में उपलब्ध व्यावसायिक विकल्पों की ओर अभिमुख करना, तो छोटे बच्चों को से काम करवाने के लिए उनको अभिमुख करना, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। तो एक ही इसमें हमारा बेस्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए, लैंगिक भेदभाव से संबंधित मुद्दों पर सीखने वाले को संवेदनशील बनाना। नेक्स्ट अगला ट्वेंटी वन क्वेश्चन, शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों को भोजन के रूप में ग्रहण किए जाने वाले पौधे के विभिन्न भागों जैसे जड़, तना एवं पुष्प के नाम जानने के लिए अपने परिवार के सदस्यों से परामर्श लेने के लिए कहा। इस क्रियाकलाप की अभिकल्पना की गई है अनुभवात्मक सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए, भोजन से संबंधित संपत्तियों को सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए, पाठ को अधिक आनंददायी और रुचिपूर्ण बनाने के लिए, विद्यार्थियों को भोजन के विषय में खुले मन से खोज करने के लिए अनुमति देना। तो इसका आंसर अगर देखा जाए तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, अनुभवात्मक सीखने को प्रोत्साहित करना। क्योंकि अगर जितने भी अगर देखा जाए बच्चे होंगे, जड़, तना, पुष्प के ये जो नाम है अपने परिवार के सदस्यों से पूछेंगे तो कहीं ना कहीं वो उनके अनुभव के आधार पर सीखते हैं, इसीलिए इसको बोलेंगे अनुभवात्मक सीखने को प्रोत्साहित करने के लिए। नेक्स्ट है हमारा अगला, दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्न में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त होगी? तो दृष्टिबाधित की बात कर रहा है, कक्षा में मिश्रित सहपाठी समूह बनाएं, किसी कार्य को पूरा करने के लिए अधिक समय दें, किसी भी कार्य को भागों में बांटें और प्रत्येक भाग को अलग पढ़ाएं, स्पर्शी शिक्षा अधिगम सामग्री का अधिक उपयोग करें। तो यहाँ पर इसमें बेस्ट ऑप्शन हो गया स्पर्शी शिक्षा शिक्षण अधिगम सामग्री का अधिक प्रयोग करें, ताकि जो देख नहीं सकते दृष्टिबाधित छात्र हैं उन्हें चीज़ें स्पर्श करके पता चले। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन नंबर तेईस, पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण करते हुए पाठ का वह उपयुक्त स्तर जिस पर विद्यार्थियों का आकलन किया जाना चाहिए वह है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसमें ऑप्शन है पाठ के अंत में, पाठ के आरंभ में, जब विद्यार्थी आकलन के लिए प्रस्तुत हैं, शिक्षण अधिगम के दौरान। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, शिक्षण अधिगम के दौरान। यानी जब चीज़ें सिखाई जाती हैं, पढ़ाया जाता है, तब उसी दौरान अगर देखा जाए उनका आकलन किया जाना चाहिए कि बीच बीच में बच्चों से क्वेश्चन आंसर करते रहना चाहिए। नेक्स्ट ट्वेंटी फोर, आपको अपने विद्यार्थियों के पर्यावरण अध्ययन परियोजना का आकलन करना है और उन्हें शीघ्र प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक देना है। आप आकलन के लिए किस साधन का चुनाव करेंगे? तो अगर बच्चों का आकलन करना है तो उसके लिए अगर देखा जाए अवलोकन, क्रम निर्धारण मापनी, जांच सूची, सहपाठी आकलन। तो यहाँ अगर बात आती है, अगर देखा जाए जांच सूची यानी चेकलिस्ट कि बच्चे ने क्या क्या अगर देखा जाए कार्य किए, तो उसके लिए एक चेकलिस्ट अगर देखा जाए जांच सूची द्वारा हम पता लगाएंगे। नेक्स्ट हमारा पर्यावरण अध्ययन में, पर्यावरण अध्ययन में सीखने का आकलन करने का उद्देश्य है कि शिक्षक विद्यार्थियों के उपलब्धियों के विषय में जानकारी एकत्रित करें। तो शिक्षक विद्यार्थियों के उपलब्धियों के बारे में यह मूल्यांकन की अपेक्षा शिक्षण का एक मार्ग है। यह विद्यार्थियों द्वारा नवीन या नया ज्ञान में दक्षता प्राप्त करने की प्रगति के विषय में प्रतिपुष्टि देता है। यह विद्यार्थियों के सीखने के बारे में सूचना देता है जिससे अगले चरण के लिए उन्हें सहारा दिया जा सके। तो यहाँ पर सीखने के आकलन की बात करी गई है, उसका उद्देश्य ये है कि शिक्षक विद्यार्थियों के उपलब्धियों के विषय में जानकारी एकत्रित करें कि बच्चों ने अगर देखा जाए क्या क्या उपलब्धियाँ प्राप्त करें। तो सीखने का आकलन कि बच्चे ने कितना सीखा या नहीं सीखा, तो इसका ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आता है हमारा अगला क्वेश्चन, नई शिक्षा नीति, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार प्राथमिक कक्षाओं कक्षा एक से पाँच के लिए निम्न में से क्या स्तर होगा? आरंभिक, मध्य स्तर, बुनियादी स्तर। तो नई शिक्षा नीति हमारी एनईपी 2020 अभी हाल ही में आई है, तो इसके अनुसार अगर देखा जाए तो हमारा अगर बात आती है तो इसमें हमारा हुआ ऑप्शन सी, ए तथा सी, आरंभिक स्तर और बुनियादी स्तर। तो बुनियादी स्तर यानी अगर देखा है बेसिक लेवल, और बेसिक से फिर उन्हें धीरे धीरे नई नई चीज़ें सिखाना। तो बुनियादी स्तर अगर देखा जाए आरंभिक वर्ष जैसे अगर देखा जाए तो यहाँ पर ज़ीरो से लेकर आठ वर्ष तक अगर हम बात करते हैं तो ज़ीरो से लेकर आठ वर्ष तक के बच्चों की बात की जाएगी। नेक्स्ट है, प्राथमिक स्तर पर निम्न में से क्या प्रक्रिया कौशल नहीं है? तो प्रक्रिया मतलब अगर देखा जाए यहाँ पर बात आती है प्रोसेस स्किल, तो प्रक्रिया कौशल की अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 27 में, तो मानचित्रण करना, क्रियाशील परिवर्तन को परिभाषित करना, परिकल्पना की जांच करना, तथ्यों को अनुसरण करना। तो यहाँ अगर देखा जाए तो अगर बात आती है परिकल्पना की जांच, तो ये बच्चों द्वारा नहीं करवाई जाती, यानी ऑप्शन सी। मानचित्रण भी करवाया जाता है क्रियाशीलता को परिभाषित करने के लिए, यानी कि उनकी क्रिएटिविटी जो वो देखते हैं और सीखते हैं उनको बताने की बात, तथ्यों को याद रखना, लेकिन परिकल्पना को जांच करना उनकी अगर देखा है प्रैक्टिकल उनसे नहीं करवाए जाते। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है अगला थीम, परिवार तथा मित्र में निम्न में से कौन सा उप थीम है? तो परिवार और मित्र में अगर देखा जाए हमारी छः थीम्स होती हैं। पहली अगर देखा जाए तो परिवार एवं मित्र, दूसरी अगर बात आती है अगर देखा जाए तो आती है हमारी भोजन, तीसरा अगर देखा जाए जल, चौथी है आश्रय, पांचवी है यात्रा और छठी है चीज़ें जो हम बनाते हैं। तो यहाँ पर बात कर रहा है उप थीम की, तो आश्रय ये भी हमारे अगर देखा जाए थीम है, भोजन एवं जल ये भी थीम है, चीज़ें जो हम बनाते हैं ये भी थीम है, लेकिन कार्य और खेल अगर देखा जाए तो ये हमारी उप थीम है, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित निम्न में से कौन सा एक अपसारी प्रश्न है जो पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका अपनी छात्राओं की सृजनात्मकता क्षमता को प्रोत्साहित करने के लिए पूछेगी? तो क्रिएटिविटी बढ़ाने की बात आती है। मृदा में प्याज के बीजों को बोने से लेकर फसल काटने तक के चरण कौन से हैं? दिल्ली जैसे शहरों में वायु प्रदूषण को कम करने के लिए आप क्या कदम उठाएंगे? लवण के विलयन में से आप लवण कैसे पृथक करेंगे? पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है? तो यहाँ पर अगर बात आती है, अगर देखा जाए तो यहाँ पर ऑप्शन बी की बात आती है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, क्योंकि ये बात चल रही है पर्यावरण अध्ययन, पर्यावरण अध्ययन में क्रिएटिविटी की। तो यहाँ पर कृषि से कोई लेना देना नहीं, लवण से कोई लेना देना नहीं, पत्तियों का रंग हरा क्यों होता है ये भी साइंस का टॉपिक है। तो दिल्ली जैसे शहरों में वायु प्रदूषण को कम करने के लिए आप क्या कदम उठाएंगे, तो ये उनकी क्रिएटिविटी दर्शाता है। तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, विद्यार्थियों द्वारा पर्यावरण अध्ययन के सीखने का गत्यात्मक, समग्र तथा अनुभवात्मक प्रकृति का उत्तम आकलन किया जा सकता है। तो उत्तम आकलन अगर देखा जाए क्वेश्चन नंबर थर्टी, क्रम निर्धारण मापनी द्वारा, इसका आंसर पेपर पेन पेपर परीक्षा द्वारा या विश्वसनीय आकलन युक्तियों द्वारा, और अगर बात आती है ओरल यानी मौखिक परीक्षा द्वारा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर अगर देखा जाए ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर सी मेंशन नहीं है। तो विश्वसनीय आकलन युक्तियाँ, तो अगर देखा जाए जितनी भी अगर देखा जाए ऑथेंटिक होंगी तो उनके द्वारा हम अलग अलग चीज़ों का पता लगा सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर गत्यात्मक की मतलब चीज़ें कितनी सीखी, उनको अनुभव की प्रकृति का उत्तम आकलन, तो विश्वसनीय आकलन युक्तियों द्वारा। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। तो गाइस ये जो पेपर था हमारा ये था CTET एक जनवरी 2022 का। ये पूरा क्वेश्चन मैंने आपको पूरा जो सेट था पर्यावरण का ये मैंने आपको करवाया और इसके आंसर्स लगवाए। सेम ऐसे ही हमारा अगर देखा जाए जो अगला सेट आएगा, अगला नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसमें हमारा जो तीन जनवरी 2022 को पेपर हुआ था। तो गाइज़ अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you guys.